प्रवादनिय मुख्य सची भर्यान श्री डियस्टेसी साथ का शुभाग मन हो चुगा है और उनके साथ साथ आज के इस कार्कम में अपने ग्यान, अपने दर्शन और अपने चिंतन से हम सब को कुनानक देव जी के जीवन और उनके प्रसंगों से जोड़ने वाले वित्वच्चन उनके गर्मामा उपस्तिती भी समय इस मंज़ पर है इन सभी का आप सब के तरफ से एक बार हार्दिक स्वागत अम्रंदन हम करना चाहेंगे आएए आप सब के करतल भन के साथ आप सब के तालियों के साथ ऐसे वित्वच्चनों का हम स्वागत करें जो आज के इस आयुचन में यहां उपस्तित हैं और हम सब को गुनानक देव जी के जीवन उनके प्रसंगों से एक बार पुने जोड़ने के लिए प्रेरित करने के लिए यहां उपस्तित हुए हैं आप सबी जानते हैं कि अर्यान सरकार का जो सूचना जन्संपर कर भाशावे भाग है उसने एक शिंगला की शिरुवात की है जो पांसो पचासवें प्रकाश वर्ष के रूप में जिसे हम मना रहे हैं गुनानक देव जी के प्रकाशपर्व के रूप में और ऐसे साड़े पांसो वर्ष की इस पूरे उनकी यात्रा में इतने वर्षों बाद भी जिनका जीवन जिनका चिंतन जिनका दर्शन आज इनकी एक एक वानी एक एक शब्द हम हमारे जीवन को पूरे समाज को बलकि पूरी दुनिया को आलोकित करने की एक शमता रखता है उससे चुड़ने का एक उसर इस कार्किम के माध्धिम से हम सब को मिलेगा एक बार पुने हैं इस आयोजन में आप सभी का हर्दिक स्वागत अब नंदन करते हुए मैं निवेदन करूंगा श्री समीर पाल सरोजी से हमारे डार्क्र जनरल आई पियर सुचना जन संपर्क वाशावी बाग कि वे आदर्णी ठेसी साहब को यहां मुक्य सची महोदे को बुके भेट करके उनका स्वागत अब नंदन करेंगे और ये आदर्णी मुक्य सची महोदे की प्रेणा और उनके मांगदर्शन में इस तरह का आयोचन और बलकि इसकी एक शिंकला जिसके शुरुआत आप सबकी गर्मामा युपसिति में यहां होने जा रहा है इस अवसर पर हम उनका अर्दिक स्वागत अब नंदन करते हैं उनके आगमन के लिए उनकी गर्मामा युपसिति के लिए तमाम विस्ताओं की बीच उनका यहां आना हम सब के लिए बड़े गर्व की बात है खुशी की बात है हमारे बीच जाने माने सिक्विद्वान लेखक जो की इंग्लेंड से खास दोर पर यहां बढ़ा रही है डॉक्टर हरजिंदर सिंग्दिलीर साहब जोने ने पंजाबी और सिक इतिहास पर साठ से भी अधिक किताबें लिखी है ऐसे डॉक्टर साब का यहां आज इस कारक्य में इस मंच पर उनकी गर्मामा युपस्तिति से हम सब आलादी थें हम सब अभी भूत हैं मैं निवेदन करूंगा समयरपाल जी से कि उन्हें भी इस अवसर पर एक बोके मेट करके उनका भी स्वागत अमनन्दन आप सब की स्रें और सम्मान से बरी तालियों के साथ करेंगे और पंजाब की प्रक्यात सहितकार कवी लेखक भारे सरकार ने जिन्हें पदमिश्की से सम्मानित किया है आदरिया सुजीत पातर जी जिनकी सम्मेधनाएं उनके शब्दों और उनकी वार्णी और उनकी कविदा के माध्यम से पूरे समाज को पाठकों को प्रेरित करती है उनका इस अवसर पर यहां स्वागत अबनन्दन है आज के इस कारिक्रिम में देविय सचनों पंजाबी सब्याचार खासतर अपने नाटकों के माध्यम से दुनिया भर में पंजाब के चिंतन को जिन्हों ने पहुंचाया है कितनी सारे किताबें लिखी हैं कितना सारा मंचन किया है और ऐसे व्यक्ति हैं विभूति हैं जिने साहित्य अकादमी का राष्टिय पुरस्कार संगीत नाटक अकादमी का राष्टिय पुरस्कार मिला है ऐसी विभूति को डॉक्टर आत्म जी सिंग जी का स्वागत अमननन आज इस सवसर पर हम करना चाहते हैं इसायो जिन में उनके गर्मा मायू पस्तिती के लिए मैं निवेदन करूँगा डॉक्टर जागीर सिंग जी दल्ले विश्विद्याले से यहां पदा रहे हैं और आप विजिटिंग प्रोफेसर हैं सेंटर अफस्टेडियस इन गुरू डॉक्टर जग्बीर सिंग उनके गर्मा माय उपस्तिती यहां पर हैं उनका भी हार्दिक स्वागत अबनन्दन है रुपिंदर सिंग जी सीनियर अससेटेड डिडियर त्रिबून चंडीगर के जिन्होंने धर्म पर साहित पर इस तरहे के पंजाबी सभ्याचार पर लगातार जिनकी कलम बहुत सजग रही है सक्री रही है आज उनकी उपस्तिती हम सब के लिए गर्मा की बात है गर्मा की बात है उनका भी सवसर पर हर्दिक स्वागत अबनन्दन है आप सभी का स्वागत अब नंदन, मैं निवेदन करूँगा श्री समीरपाल सरोजी से, हमारे महाने देश्यक, IPR, सुचना जन संपर्क भाशा भी भाग, कि वे आप सब का स्वागत करने के लिए पधारे हर्याना के मुख्य सचीव श्री, DS DC साहब, आज के मुख्य अथिति, हमारे विशेश आगरे और निमंतरन पे, आज के जो बहुत ही, डिस्टिंग्विश पैनल है, स्पीकर्स का, उसमें, डॉक्टर दिलगीर जी, जो इंग्लेंड से स्पेशल पधारे हैं, परसिद लेखक और कवी, पदम श्री सुर्जीत पातर जी, डॉक्टर आतम जी जी, पंजाब के जाने माने विद्वान, लेखक, रंग कर्मी, जिने राष्टिय सहित्य अकेडमी आवार्ड, और कई और राष्टिय पुरुसकार से सम्मानित हैं, डॉक्टर जगीर सिंग, दिली उनिवस्टी के जाने माने सिख, लिट्रेचर हिस्टी पे जो एक विद्वान है, रुपेंदर सिंग जी, पंजाबी ट्रिब्यून के चंडिगट से जाने माने ए लेखक हैं, और एसोसेट एडिटर हैं चंडिगट में, मै Information Public Relations Department की तरफ से आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, अभार प्रकट करता हूँ, अभिनेंदन करता हूँ और धन्यवाद भी करता हूँ, यह विशेश इसलिए कि बहुत ही कम समय में, आप सभी लोगों ने, खासकर मुखे सचेब, जिनका आज भी वास्तिक तोर पे, बहुत ही ज़्यादा बिजी शेडूल है, उसमें से आज, जब आप से अग्रे किया कि गुरुनानिक देव महराज जी का पांसो पचासवां, जो वर्ष उतसर चल रहा है, इसका आगास आज आरंब हर्याना में यहां से हो रहा है, तो उन्होंने सारे श द्वान अभी जो स्टेज पे बैठे हैं, इनका भी धन्यवाद करना चाहूंगा कि इन्होंने अपना समय निकाला और बिना किसी, रुकावट के बिना किसी मजबूरी के इन्होंने बिलकुल सहर्ष इस बात को स्वीकार किया, कि इसमें हम लोग जरूर आएंगे, और गु उत्सब वर्ष के जो समारो है, जिसका जारंब होना जारा है, इसमें हम जरूर शरीक होंगे, और उसके साथ साथ में विसिस्ट अतितिगान, फरिदाबाद से, पानीपा से, सरसा से, और हर्याना के दूसरे हिस्सों से आए, सभी साथ संगत, मैं आप लोगों का पब्लिक पंजाबी में दो-चार लाइने जो बोलनी है, बोलता रहूंगा, ताकि आपको भी सहुलियत रहे, मुझे भी सहुलियत रहे, ये सच में बड़े हर्ष की बात है, और गरब की बात है, कि आज करन की भूमी, करनाल से, इस इतिहासिक वार्षिक जो पान्सो पचासवा वार माराज जी ने इस पावन धर्थी पे अपने चरन डाले थे, तो इससे बहतर आगास करने का कोई और स्थान हमें नहीं लगा, तो हमने सोचा कि करनाल पे जहां पे गुरू माराज जी आये थे 1515 में, वहीं से उस सबका आरम किया जाए, मैं ज़्यादा कोई विद्वान तो साथ मिलके कभी मौका मिला बात करने का, या कुछ भी जानने का मौका मिला, एक बात मुझे जरूर समझ आई, प्रथम पिता से दशम पिता, पहले गुरू माराज गुरू नानक देव जी से लेके, गुरू गोबिन सिंग जी तक, जो भी गुरू माराजों की जो सिख्या ह है जो भी उनका ग्यान है जो भी उन्होंने कहा है ना तो किसी एक व्यक्ति विशेश के लिए कहा ना किसी विशेश धर्म के लिए कहा ना किसी एक समाज के लिए कहा उन्होंने जो भी बात की वो यूनिवर्सल वेलफेर की बात की पूरी मानवता की बात की और पूरे संसार की बात की तो ये मुझे सबसे उत्तम बात ये नदर आई कि जब भी बात सिक्षिजम या सिक्षिस्टरी से या सिक्षिज़ से जो भी देखने को मिला तो वो सर्वस का भले की बात करते हैं सर्वस का भला हो और सब की बात य यूनिफॉर्मली करते हैं यूनिवर्सली करते हैं और इसी लिए उनकी जो सिक्षाएं हैं वो सभी धर्मों के लिए संप्रदायों के लिए सभी वर्गों के लिए एक बराबर वो रहती है किसी विशेश वर्ग के लिए नहीं है इसी दिशा में मैं एक बात कहना चाहूंगा कि पीछे एक अफसर मिला 350 वा गुरु माराज जी का गुरु गोबिन सिंग माराज जी का जो परब था उसको मनाया उस समय भी सभी समाज के वर्गों ने मिलके अपना भरपूर योगदान भरपूर अपना उसमें समिलित हुए पार्टिसिपेशन की और वो हमारे लिए एक बहुत बहुत सुखधन भब था इसी तरह से आज जब हम 550 वे वार्शिक उतसर परब की जब शुरुआत कर रहे हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि सभी लोग इस परब में मिल जुलकर और बड़े उतसा से उसी तरह से इसमें भाग लेंगे गुरु नानक देव गुरु गोबिन सिंग्जी महराज एक बात जरूर कहते थे वो जात पात किसी चीज में कोई विश्वास नहीं करते थे वो एक कहते थे कि चहू बरना को एक कराऊं जितने भी वरन है सब को एक कर दूँ कोई भेद भाव नहीं है कोई अलग लग नहीं है तो इसी तरह से गुरू नानक देव महराज की बात में जो मुझे अपने परसनल तोर पे जो एक अनुभव हुआ वो अग्यानता को सबसे बड़ा एक रुकावट मानते थे इसलिए उन्होंने ग्यान पे बहुत जोर दिया उन्होंने ये कहा कि अग्यानता के कारण ना आदमी स्वें को जान पाता है ना परमात्मा को जान पाता है इसलिए ग्यान जरूरी है और गुरू महराज का जब आगमन हुआ तो एक बड़ा मशूर और बड़ा ही वेल नोन वर्स है कि सत्गुरू नानक परकटिया मिठी तुन्जागन उचो हुए जिस जिऊंकरी सूरज निकलेया तारे छपी अंदरा पलवया तो जिस तरह से जब गुरू नानक देव जी महराज जी का इस धर्ती पे आगमन हुआ तो जितनी भी अग्यानता की जो चीजें थी वो सब दूर होए और ग्यान की एक रोशनी आई और इस रोशनी से मानवता को एक नई दिशा और एक निया एक मार्ग नेजर आया तो उँच नीच का विरोध करते हुए नानक माराज जी ने यही काता नानक उत्तम नीच नक होई सभी कोई नीच नहीं है कोई छोटा नहीं है कोई बड़ा नहीं है सब एक बराबर हैं और इसी फिलोसफी को लेके आज हमारे पास जब सभी एक से एक विद्वान यहाँ पे अपना अपनी आप आप लोगों से शेयर करेंगे मुझे विश्वास है कि आज की जो गोस्टी है आप सभी मनीशियों के मुकारविन से जब ग्यान की गंगा यहां से निकलेगी तो इससे आप सब लोगों का और सब को ग्यान के रूप में एक निया मार्ग नजर आएगा और मैं विश्वास करता हूँ कि यह सब के लिए एक बड़ा सोखा धनुबभ होगा तो मैं पुने अपनी और से और पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट हर्याना की और से आप सभी उपस्ती जनों का मंच पे बैठे हुए मेरे सामने बैठे हुए सबी जनों का बहुत बहुत मैं स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ और मुझे आशा है कि यह डेट दो घंटे का जो आपके सामने जो एक सेशन रहेगा वो अपने आप में बड़ा एक इंस्पारिंग रहेगा धन्यवाद बहुत बहुत आभार समिरपाल जी क्या देवे सजनों आज का विशे विशे की व्यापकता उसका विस्तार वो हम सब जानते हैं और यह तो संभोई नहीं है कि एक कारिक्रम में ऐसे महान संत और गुरू के जीवन के थोड़े से प्रसंगों को भी हम उसको बिस्तार से चर्चा कर पाएं लेकिन आज के बाचित का आज के इस व्याख्यान का इस कारिक्रम का एक दाइरा है और उस दाइरे में जो बातें जो जीवन, गुरू साहिब के जीवन और उनके उपदेशों से कुछ ऐसे बिंदू, कुछ ऐसे अमरित वाणी हम सब के कानों में पड़ेगी जो हम सब के लिए प्रिणा बनेगी और इसलिए आज के इस चर्चा को एक दिशा देने के लिए यानि की नोट एड्रस के लिए मैं मंचपर आमत्रित आप सब के सामने आमत्रित करना चाहूँगा एक ऐसे प्रक्षात सिख विद्वान को जिन्होंने पंजाब या हिंदुस्तान में नहीं बलकि दुनिया के तमाम अलग-अलग देशों में चाहे वो इंगलंड हो, चाहे वो केनडा हो या और ऐसे तमाम देश जहां सिख धर्म, सिख पंथ, सिख चिंतन, महान गुरुओं के बारे में जो उन्होंने लेख लिखे हैं, जो उन्होंने अपने अपने प्रबचन दिये हैं और जगे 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 जाकर जो उन्होंने अपना शोधकारी किया है वो अद्बुत है अभी तक साथ पुस्तकें जिन्होंने पंजाब सिखिजम और उसके इतिहास पर जिन्होंने लिखी हैं जिसमें से आठ किताबें ऐसी हैं जो कि S.E.P.C. ने उसको पब्लिश किया है अम इसको पुरी व्याक्षा के साथ जो ट्रांसलेशन है वो इतनी अद्बुत है कि दुनिया के किसी भी देश में जो जो भी अंग्रेजी को जानता होगा उसके माध्यम से भी वो गुरू की वारी से परचित हो पाता है इसके अलावा इंसेक्लोपीडिया उप सिखिजम गुरुगेंज साहिब और पंजाब जो की महानकोश की रूप में जिसे जाना जाता है इस तरह की अद्भुत रचनाये और उनका योगदान है तो मैं निमेदन करूँगा जिन्होंने सिटी कॉलेज बर्मिंगम में कुरुनारक इंस्टिटूट कैनादा में इसके इलावा पंजाबी विश्वे देले पट्याला या पंजाब इनिवस्टी चंडीकड़ा इसे तमाम जगहों पर शिक्षन का कारे किया है पढ़ाय भी है और अपनी वानी से हम सबका माघतर्शन भी किया है डक्र हर्जिंदर सिंग्ध दिलगीर जिक्षो को में आमधिरत करता हूँ आप सब की कर्तल भर्रणि के साथ कि वाई और आज के इस वेक्षायोई में इस चिंतन में हम सबको एकतिशा ले ड़क्त्र हर्जिंदर सिंग् revise चीफ सेक्टी साथ, स्टेई ते वे राजमान विद्वान सजनों, ते बहुत प्यारे सुरोत्तियों, वाहिगुर्जी का खाल साथ, वाहिगुर्जी की पते, गुरु नानक साथ बारे, गल करनी, एक मेरे वरगे इनसान वास्ते बहुत उखी है, मैं कई बार सोचदा हूँदा, कि गुरु नानक साथ एक इनसान संग या एक जोट संग जिसने सारी दुनिया विच ग्यान दा, रुहानिय दा चाहनन प्हलाया, ये गुरु नानक साथ दे बारे, कोई एक कदे लफ़ज विच गाल कहनी होवे, तब मैं क्या करना हां, कि ओ रुहानी चुमबक संग, स्पिर्चुल मैगनिट, तुसी जान दे हो भी चुमबक किस तरह आठ चीज नुके चले दे, लोहें दी बनी ता आतनू, गुरु नानक साथ ऐसी स्पिर्च संग, जिस नाल भी उनने गाल कीती, जिस नाल भी उनने समवाद कीता, विचार विटांदा कीता, गुरु नानक साथ दा सिख हो गया, एहो जी गाल, तो अनू किसे होर तर्टी थे, किसे होर मुलक विच, किसे होर कल्चर विच नहीं मिल जाए, रंका दर आजाए, कीड गराम जिनों तो सी अज बैजना देना आते जान दे उत्हों दर आजाए, इन हराजियां देना गुरु नानक साथ दर चर्चा होया, बड़े-बड़े सर्माए दाना जगीर दर चर्चा होया, हर जड़े रिलिजियस सेंटर दे उते गुरु गरु नानक साथ गए उना आना चर्चा होया, हर जड़े जन दे मुक्मुकी आना आम लोकान आना चर्चा होया, और हरक ने उना दी अजमत अगेसे चुकाया, अजेहिसन गुरु नानक साथ स्पिर्च्च्यों मेगनिट। गुरु नानक साथ भी सिख्या नो आम तौरते तिन लफजां विच खास करके किरत करना, वाड़ चकना, तेनाम जपना, दुनिया विच सब तो महत्वपुर्ण चीज एमानदारी है, जिसने एस तरतीनों काइम रखे होया है, तो उस एमानदारी दी कमाई जड़ी है, ओह लिए सारे नो पल दी है, ना के बही मानी दी कमाई या कि से होट फरी के नाल की कि लिए के साड़े नाल ने चड़ी, और एस किरत करना नो, नाल उनाने, विच तित तीन चीजां हो दिया है, एक शक्सियत, एक समाज, एक रुहानियत, गुरु नानक साफ़ दे, एना तिना रोल है एक सिक तर्म ऐसा तर्म है जिदा जिदा मूल आदा आ रही है अभी असी इंडिविजुल दे तो ओड़ते नहीं जिन दे वंड़ चकना सारे दे नाल अपने पाइचारे नाल अपने आले दौले नाल या जे कोई कमजोड सेक्शन है उन दे नाल हिसा बढ़ना अपनी आमदन विच्छों आमदन जायदार विच्छों अपनी दौलत विच्छों ते तीजा रोल स्पिर्चुल है उन आम जपना है यानि इंडिविजुल सेल्फ सोसाइटी ते जिदा स्पिर्चुलिजम है गुरु नानक साब ने इस नो एक कर देता मैं यादा एक वरी मैं स्पिर्चुलिजम है नो एक वरी मैं जपना देता है और एक गल कलीर करनी जामांगा नाम जपना किनु के इंडिया आम तो उरते ऐसी कह देने है वार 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 रिपीट करना वाई गुरु नो दोहराना जड़ाए व नाम जपना अर्त है भी हर वेले राबदा ना मना विच रवे, साडीरू विच रवे तो असी जोदो कोई काम करते हैं तो एक लिए रवे वे, ओ सानू वेक रहा है तो नाम जपना भी हार विले एक असी लफ़ सिमरन भी वर्ते दे सिमरन, संस्कीद आ लफ समरन तो है समर्द याद करना हरव ले याद रहे रफ तोड़े मानव स्बाद गुरु नालक साफ ने एक बड़ी विलखन है के गुरुनानक साब तो पहला के बाते हुड़ी राखें मेशा भी वी क्या युगां मेशा भी साइटी चारर हिसे विच वंडी हो सी, जान दे चाररा दे विच वंडी हो सी पिया जी जी दे विच्छी वे उपर ने वरनवारे आपने तो चोटे वरन ने या राद कर ने सहं तो या सेकंडरी गिंदे सहं या टर्चरी गिंदे सहं या भुछ पिछे गिंदे सहं एक गृुनानक सब्दी to ुसादि cidade Eso इसे करके मैं अख़ूदे है है अपषिर्ण रिक्ष कष्ट पीपल् गुरुनानग सबने ऐसा काउनशब टाश्व किता औने अपने आपन在ूडर अपने आपनो आपनू मिलाया नीचां अंदर नीच राद, नीची हूँ अत नीच, नानक तिन के संग साथ, वड़ियां से हो के रीज़, एक अल, किसे बड़े वड़ी, रुहानियत वाली शक्ति, उसे जोत को लो, गुरु नानक साथ को लुपे ज़िए, अजिकन भी, ही प्रीष्ट फादर हुड अफ ग अजिकन भी शोटी मोटी एक्सेप्शन्स ना हुड़िया ने, इना एक्सेप्शन नू चाड़ देओ, ति आज तुसी गुरुदवारे विच जाके देखो, या किसे दिवान विच जाके देखो, तो अड़े मन विच कदे ऐसास नहीं उदा, विए थे फादरू अफ गॉ संगत विच लंगर विच ए सारी जड़ा है, तुसी इनू विह देओ, एक गुरु नानक साब दी देन सी, गुरु नानक साब ने, इनसान नो सादा जीवन जीन दी सिख्या देती, बहुत हैंनों मैं बेहानी कराएंगा, दो लाइना जूरू सुनामाँगा, गुरु बानी पारे जो उना दी इंस्टेक्शन है, वही बड़ी कलीर है, बाबा, भूर खाना खुसी खुआर, जित खाद देतन पीड़ी है, मन मैं चले विकार, कोई भी चीज खा दी जा दी है, कोई भी चीज जे तो अड़े मान विच विकार पैदा कर दी है, वो खाना गुना है, लिए खाने करमकारन नु रद गीता, करमकार जिड़ा है, वो इनसान नु सही रस्ते ते तरंतु एक पहला दा पड़ा आ जानते है, ते फिर उस तो बड़ा अगे बन्दा तुड़ा नहीं, टोटली करमकार जिड़ा है, कोई दें नहीं दिन दा, तरम दें सी कोई दें द तीसी ए विलक्षन गाला है के सिख्छाने ओस गालनू सिख्छा या पंजाबियाने या जिनाने उना दी सिख्छा ते अमल की ता पामे की ते भी बैठे ने गुरुनानक साब दी गलता तुसी सारे जान दीओ के तकरीबन चाली हजार किलो मीटर दा सफर करके उनाने अपना स संदेश देता सी सब तो जो बडे तार्मक यात्री जेसान उदासियां उदासी दा मतलब सेडनेस ने उदासी दा मतलब है कि उपरामता इस दुनिया दी मोह माया नो चाड़केते जाना सो ओजड़ी तासी हैं गुरुनानक साब ने चारी पैंतारी हजार किलो मीटर जड़ परमात्मा निरंकार बेंगा अचे सार जाइब हम एक ते उनी जाए सारी दुना परमात्मा न सारी दुनिया संहाएँ है जोदो तुसी कुदरत विच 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 इंटर रिले रिजन बैट का दा चर्चा दा रिवाज है मैं समझ ना भी ए चर्चा जड़ा है आज तो पांच सो पंजा साल पे ना गुरुन आनक सब शुरू कर चुके ने गुरुन आनक सब जो इसलाम दे सेंटर दे जाने पाक पटन या मुल्तान या मक्का या मदीना या बगदाद जिते भी इसलाम दे बड़े बड़े आलम फाजल बैठे ने या सूफी बैठे ने उना ना चर्चा कर दे ने जानिया दे डेरे ते जान दे उना ना चर्चा कर दे शिरी लंका जान दे कपाल मोचन है तो अड़े एस इलाके विछ गुरु नानक साब ने जिते जिते कोई विद्वान मिले है जिते जिते कोई तरम दी गलक करनवाला मिले है परचार करनवाला मिले है हर एक दिन आल समवाद कीता है तारम चचा कीती है ते उनों किसे ने किया भी गुरु नानक ने बननेया सिखाया और परचा रहा तोड़ा शुक्रिया पर इक गल मैं करने बिना रहा नहीं सकता के हर्याना सिर्कार ने जो कुछ कीता है पिछले कुछ समया वेचे मैं उसनी तारीफ कीता है बिना इंडरे सकता लोग अर्दा जड़ा प्राजेक्ट सी गा जड़ा बंदा इस गल तो पंजाब हर्याना सरकार दीप जड़ी तारीफ करने बिन रहा था वाकी साड़ी तिनसु साला गुरुग बिन सिंस अब्दा मनाया मैं खुद भी उदेश बोले ऐसी जो दो यमना नगर चे ते इस तरह होर भी जड़े प्राजेक्ट ने आज जड़े प्राजेक जड़े सेमीनार नहीं होया और एक होर दो किताबा भी दो तिन चार्जे ड़े आ रही हैं ने इस गल एदा क्रेड़िट चड़े है हर्याना लेंदा है मैं हर्याना दी सरकार दा इस कर्चे तनवाद करदा थैंक यूट बहुत बहुत आभार है डॉक्टर एचस तलकिर साह का ये सच बात है कि गुडानेक साहब तोहीद की आवाज थे एकता की आवाज थे उन्होंने दुनिया भर में जहां जहां यात्राई की हैं वही संदेश दिया अलमा अकबाल साहब ने पूरी नजम लिखी है गुरु साहिब के बारे में उसकी चंद पंक्तिया है कि बुद कदा फिर बाद मदत के रोशन हुआ नूर इबराहिम के आजर का घर रोशन हुआ फिर उठी आखिर सदा तोहीद की पंजाब से फिर उठी आखिर सदा तोहीद की पंजाब से हिंद को एक मर्द कामिल ने जगाया खौब से तो ऐसे गुरु साहब जिनोंने हिंद को भी आए इस चिंतन को और इस बाचीत को जो हम सब के लिए प्रियरणा बनेगा इस क्रम में मैं अगले वक्ता रुपिंदर सिंग जी यहां हम सब के बीच मौजूद हैं जो कि सीनियर असोसियेट अडिटर हैं दे ट्रिबून के दे ट्रिबून यानि चंडीगर्ड में जो चपत है और उनका बहुत लंबा अनभो पत्रकारिता का तो है ही लेकिन इसके साथ सिख दर्शन पर सिख प्रिंसिपल्स पर उसके चिंतन पर उनके बहुत सारे शोधकारिये हैं जो पब्लिश भी हुए हैं और गुनादंग देव जी पर एक प्रकाशित सचित्र प्रसुति आप उसी तरह से आपकी माँ भी श्क्षा जगत की एक बहुत ही विशिष्ट और सम्मानित महिला रही ऐसे परिवार और ऐसे संसकारों से जुड़े और पत्रकारिता के माध्यम से शोध के माध्यम से सिख चिंतन और गुरु साहिब के चिंतन को लोगों तक जिन्हों ने अपन के माध्यम से पहुँचाया है मैंने विदन करूंगा रुपेंदर सिंग जी से कि वो आएं और अपना वक्त तवे अपने विचार आपके साथ साजा करें श्री रुपेंदर सिंग जी सीनियर एस्सोसियेट एडिटर दे ट्रिबून चंडिगर साथगोर नानक परगटेया मिटी तंज्याग चानन होया चीफ सेक्टरी साथ स्टेज ते बैठे साथियो दोस्तों जेड़े दूरों दूरों आएंगों सद्यां गल्दा सुनन दे लई आप सब्दा मैं शुकर गुजारा है कि मैं नुवे मौका में लिया अपने कुछ विचार संजे करनता मैं आप सब विच अंग्रेजी ट्रिब्यून दे नुमाइन दे तोरते हाँ मैं हून थोडे नाल अंग्रेजी देवे चिकलां करांगा Guru Nanak Dev Ji was a revolutionary. He lived over five and a half centuries ago and his teaching inspire his followers who span the globe. As we look at the world today, we realize how much his teachings inspire us to better ourselves, to become more connected to God and to do more for humanity. We are all familiar with the biographical details of Guru Nanak Dev Ji. From the comfort of a loving home and the assurance of a relative ease, he ventured into a quest for spirituality that exposed him to ascetics and the anger of a father who had sent him out to spend money in profitable trading in one instance. He challenged the established religious order by asking questions that irritated those used to giving pronouncements rather than explanations. He transcended religious divisions imposed by priests and mullahs and sought out the truth on his own while doing all that he had to to negotiate the religio-philosophical issues that were centered around the religion of his birth, Hinduism and Islam. Guru Nanak used whatever methods needed, gentle persuasion, humor, sarcasm and even admonition to get his point across. It was in the mid-15th century medieval society was divided into two distinct and mutually agnostic religious groups, pan-Hinduism and Islam. They were by no means homogeneous. Within each group were separate strands and various shades of persuasion. In such a milieu, Guru Nanak maintained, there is no Hindu, no Musliman, all are creatures of God and his creation. Like today, when the fight was between my way to God and your way to God, he said, there is only one God, though there are many ways to reach him. Guru Nanak came out strongly against all artificially created divisions and discrimination, both in word and deed. The caste of a person is what he does, he maintained, and set out to dissolve differences through the institutions of Sangat and Pangat. We'll come to that a little later. The religion consists of not mere words. He who looks upon all men as equal is religious, says Guru Nanak. Universal brotherhood is a strong theme in Guru Nanak's Bani, as is evident from the following. O Nanak, the master is such as unites everyone. I do suggest that we need to remember and keep on remembering this message. Hypocrisy, in all its use, was a special focus of Guru Nanak's criticism. There is an interesting anecdote about his Chidinger Kazi for being concerned about the fall, rather than on his prayers. Elsewhere, Guru Nanak says, We are good at talk, vicious indeed. Our minds are black from within, and we are white from without. During his travels, which Professor Dalgi referred to, Guru Nanak often came across intolerant people, but he always forgave them, while maintaining that it was stupid to entangle oneself with a foolish person. The teachings of the Guru need to be studied carefully, but more than that, they ought to be assimilated, so that they reflect in our conduct. They have a universal appeal, and provide answers to myriad social and ethical problems that we face today, and most probably will face tomorrow. As the Guru says, Education alone is not enough. The educated should be reckoned ignorant, if he shows greed and ego. The compositions of Guru Nanak contain truths that pertain not only to religious aspects of our lives, but also social and family matters, things that have ordinarily been considered outside the preview of religion. Jeho donom hi as he, as幫 Sophie Nanakides jee dhi, 하기 свadhi, BaBanger Braine, in hara B gäller, and on them when он Sheht., In her land, in his name, harmuma opponent I call I will इस समय गुरु नानक देव जी दे सिख दुनिया दे कुने कुने ने विच है गुरु नानक देव जी बारे पच्छम दे विच कई थावां ते इस समय विद्वान कम कर रहे ने और कुछ आता के कहना भी जादा ओखा नहीं है कि जड़ा जादा कम हो रहा हैगा आज हिंदुस्तान तो बार हो रहा है गुरु नानक देव जी ते जे असी एकिडेमिक रिसर्च वल देखिए जदों भी असी गुरु नानक देव जी दी बारी बारे गाल कर देया ता होन सानुए सोचना पेंदा है कि उना भारे असी जो जानकारी पंचानी चाने आँ ओ दुनिया देविच किमें फलाईए किमें पहुंचाईए अपसोसी गाल है कि साड़े कोल दूजियां पाशावान देविच साद्गु नानक देव जी बारे जादा कताबा नहीं हन विद्वान भी काथ हन जेरे ए पाशावान देविच गलां कार सकन और उना दी गल इस सारे विशाल दुनिया दे विच्पन चाह सकन इस कार के एक कोशिश सानु करनी चाही दिया है कि जो गुरु नानक देव जी दा एक एना अनमुल और विद्वता परिया ग्यान है उन्हों असिंके में पंचाहिए इंटरनेट दे जड़िये आज काल देरे बार बैठे गुरु नानक लेवा बंदे ने ज़्यादा सिख हैं कई सिंधी ने कई होर हैं उन्हों ने एक बहुत उपराला कीता है गा के गुरु नानक देव जी और होर सिख गुरुवान देव जो बचन है ओ दुनिया तक पंचाहिए जाना सानु ऐसे उपराले दी सलाना कारनी चाहिए दिया ते कोशिश कारनी चाहिए दिया है कि असी अपने इत्थों ऐसे बंदे त्यार करके पेजिये जेड़े एस नो अगेल जा सकत कही साल पहला एक प्रोफेसर आए अमरीका तो आए उन्हाने पंचाब स्टाडीर दा एक प्रोग्राम शुरू किता कलंबिया युनिवरस्टी रेविच फेरो बर्कले युनिवरस्टी कलिफोर्निया देविच उन्हाने ये उपराला सी के सो बंदे पंजाब सिख्षी गुरू नानक देव जी इस किसम दे एक खेतर दे उते काम करके पीछ दी कर ला है ओ कुछ साल पहला अपना ये जेड़ी एक मुराजसी पूरी कर पाए और आज जोना दे सो शगिर देगे जेड़े लग-लग थावान दे उते एपरचार कर रहे ने सद्गुर्णानक देव जी बारे जो असी जान देया जो साठे मना दे विच्च है ओ तो असी अच्छी तरह हुभू वाकफा उना दे नावनों असी दुनिया दे विच्च के में पंचाणा है इरे लई सानु होर उपराला कारना चाहिदा जे में इस समय सरकार ने इत्थे कीता है गा सारे तो नो सारे नो कठे कीता सानु बुलाया कुछ वारता लाप हो या कुछ गल होई ये अगे वदाईए और ये अन्नी ज्यादा वदाईए के सारी दुनिया दे विच्च ये दे बारे पता लगए तुसी समा कड़िया मेरी देडी ओपरे पाशा देविट बोली सी ओभी सुनन दा पेशेंस तकाया काफी देव मैं थोड़े सारे आंदा बहुत शुकर गोजारा है तनवाद शुक्षा हो इस सभी खेतरों में डॉक्टर जखबीर सिंग जी का महुत योगधान है लगए पैतालिस वर्षों से अधिक का तो सिक्षन का कारी यानि टीचिंग की फील्ड में आप रहे हैं और इस रूप में आप की वानी से आपके ग्यान से नसर्फ कई पीडियां लाभान भी थुई हैं बलकि हम सब को आज उसका लाभ लेने का मौका मिलेगा दिल्ले विश्वी देले के पंजाबी बेभाग में आप प्रोफेसर और हेडर है अमरिसर में गुरुगयन सहाव स्ट्री सेंटर जो है उसके आप विजिटिंग प्रोफेसर हैं और पंजाबी विश्वी देले पटियाला के लाइफ फेलो ऐसे बहुत सारी संस्थाओं से आप जुड़े हुए हैं देश भी देश में तमाम जगे अपने वक्तवे और अपने बात से हम सब का मादशन करते रही हैं मैं निविदन करूँगा प्रोफेसर दॉक्टर चगबीर सिंग जी से कि वो आएं और इस वसर पर अपने ग्यान अपन दोस्तों मैं तो अडिनाल गल करांगा एक विद्यार्थी देता हुरते हैं आज तो पंजाव साल पहले हैं मैं गुरुनानक वानी देव पर रिसर्च करने शुरू कीती सी ओसी गुरुनानक वानी विच नेतिकता दा संकल्ब मैंनू तो अडिनाले शेर कर देयां गल बहुत खुशी हो रही है और मैं तो अनुवे दसना भी चाहन है कि साड़ा अपनी सबिता अपनी संस्कृती अपने दर्शन वारे जड़ा वतीरा है ओसानू बणा बणनी नहीं दिता गया कलोनियल दौर दे विच साड़ी शिक्षा नीती 1825 दे लागे जड़ी त्यार कीती गई ओस दे विच अंग्रेजी पाशा ते वेस्टर्न फिलोस्पी ओफ लाइफ एस गल नो परचलत कीता गया जान बुझ के एस कम लई के साड़े देश दे अंदर जड़ा बारला दी हकूमत है ओक काईम रवे और इसे मैंनों जदों एक गल गुरुनानक बाने दाध्यन कर दियां मेरे समने भी चैलंज सी क्योंकि मैं उन्हा दिना विच मेरी ओमरेस वड़े 82 है ते उन्हा दिना विच मैं एक मॉडनिजम दी जड़ी तारा चल रही सी वोदे वेंड दे विच वेया गया सी मॉडनिजम ने सानों सिकाया सी फ्राइड, मार्क्स, रूसो और निट्शे उन्हा ने सिकाया सी के दुनिया विच ग्यान दा एक को एक सादन है ओ है तर्क ग्यान बाकी दा ग्यान जड़ा ओ परम है और उस परम दे ग्यान दे विच उन्हान ने मेटाफिजिक्स नो, मिस् बाणी दाध्यन शुरू कीता एक पैरोकार देता औरती नहीं एक शिश देता औरती ते मैंनू तो पता है कि जड़ी सिखी तरमी है सिखी सिख्या गुर विचार सिखी ता एक अन्वेकला तरम है ते हली हली मैंनू ए मैसूस होया कि गुरुनानक बाणी नू समझन दे वासते पारती दर्शन नू समझना बहुत जरूरी है क्योंके गुरुनानक बाणी दी पहली लाइन तो साड़ा जड़ा सरुकार है ओस साड़े ओस ज्यान परंपरा देना जोड़ जानदा जिसनू पारती ज्यान परंपरा कहने हाज कल एक अजीव किसम दी टेंडेंसी सामने आ र लेकिन असी वर्गे भी हैं ते ओ जड़ा वर्गा पाना मैं उदी गल तो अड़े नाड़ करना चाहूना है एक क्योंके मेरा जड़ा सरोकार है ओ अध्यान देनाड़ शुरू हुए है जदो मैं देखा है कि मैं गुरुनानक बाणी नों वगर समझना है मूल मंतर नों तो कि दिनार कर रहे ने एक ओंकार एत्य मैं खलो गया कि एक और ओंकार मेरे दोस्ता ने किया कि देखो गुरु सामने ओंकार जड़ा है ओंकार की है साड़ी सबिता देविच ए ब्रह्म दाप्रतीक है एक नवा लफज आ गया और साड़े कुछ चिंतका ने किया कि गुरुना सनातनी परंपरातों एका कोड़ों लात था जदो मैं रिगवेद पड़या मैंनों लगया एका ता पहले ही मवजूद है ब्रह्मतों भी पहला मवजूद है कि ना सदासी नो सदासी तदानीम नसीद रजोनो वेहोमा परोज़त सारी गल सौखे टंग नए है कि ना जदों ए सत सी ना असत सी ना दिन सी ना रात सी ना जीवन सी ना मौद सी ओधों की सी अनीत वातम सध्या तद एकम ओधों ओएक सी जड़ा सैभंग सी जड़ा अपने आप ते उपर आधारित सी ते मैंनों मैसूस होया कि गुर्वाणी नू पढ़न दे वास्ते गुर्वाणी दी सही रूप देविच व्याख्या करन दे लिए पार्ती दर्शन और ये जड़ी साड़ी घ्यान परमपराया पार्ती तो उन्हों पता वे वेदा तो शुरू हुंदी है साड़ी जड़ी सबीता है वो दस हजार साल पराणी है और गुरुनानक देव जी ने अपना पहला शुरूकारी पंजाब देविच हुंदे हैं हिंदुस्तान देना जोड़ ओके ने खुरासान खसमाना किया हिंदुस्तान राया पंजाब चे बैठे ने एमनाबाद एक शियर सुना ऐसी कि फिर उठी तोहीद की सदा आखिर पंजाब से एक मर्द कामल ने जगाया हिंद को एक मर्द कामल ने जगाया हिंद को खाब से गुरुनानक पंजाब चे ने ते खाब चे जगागी नो रहे हिंद नो जगा रहे ने फिर जनों से गुरुतेग बादर जिन गुरु कहने ने उन्हों हिंद दी चादर कहने तो मैं समझता है कि आज सनु दुनिया पर दे अंदर जड़ा ग्यान है वो मानव जाती दा है और गुरु नानक देव जी बारे ता जो गुरु गोविन सिंग जी उना दी जीवनी दे बारे तो दो लाइना कहन दे ने नानक देव जी दा जिड़ा दार्शनिक स्रोत की है उनने दो गलां की यहां कि जिन बेद पड़े सो बेदी कहा है ते और तिन बेदियन की कुल विखे प्रगटे नानक राए उन तुझे देखो वर्न विवस्ता दे उन सार गुरु नानक खत्री सन लेकिन ओ बेदी खत्र सन ते बेदी खत्री कौन सन जिनने बेद पड़े एक पूरी सबता दी ज्यान दी परंपरा दे नाड उनना दा एक रिष्टा है और ए रिष्टा बाणी दे विचों सनु सुपष्ट तौरते चलकदा नजर होंदा है जो मैं गुरु नानक बाणी नू गहराई नाड कि गावो गीत ना बिरहडा नानक ब्रहु विचार को के मैं जो गार हैं एक कोई गीत जन बिरहरण नहीं है एक गीत भी बिरहडा लेकिन केवल एक गीत नहीं एक ब्रह्म विचार है यही गल्प कभीर जी ने कही थी कि लोग जाने एक गीत है एक तो ब्रह्म विचार यह उन तुसी देखोगे कि ब्रह्म बार बार आ रहे है यह ब्रह्म की है मैं देख्या कि यह सड़ी पार्ती सभी तादा प्राइम सिंबल प्राइम सिंबल हो हुंदा है जीदे नाला सी दुनिया नू ब्रहमंड नू मनुख नू समजन्दीक दृष्टी पैदा कर दे अंतर तरम समवादी गल्मने दोस्त ने कही सी ओधे वास्ते गुरु नानक वानी और साड़ी रिग वानी ये दे अंदर जड़ी दृष्टी है देखो जड़ा डायलोग होंदा है प्लूरलिस जुम्तों बगार संबब नहीं कि जदों सी दूसरे नू वैरी समझ देयां कोई डायलोग नहीं होता है लेकिन जदों यजुरुबे देवे चौनदा है कि मित्रस्य मा चक्षुषा सरवानी भूतानी समिक्षतां ते जड़ी सबिता दीक परंपरा है जड़ी डायलोग देले रस्ता त्यार कर दिया है और आज जड़ा गलोबल टेरिजम जिते सामने सी सारे पीड़तां ओस देविच खराबी की है ओदेच इसलाम दोशी नहीं ओदेविच ओ सत्तातारी वर्ग दोशी है जड़ा तर्म नू इसलाम नू अपने नेरो पोलिटिकल जड़े उदेश ने उनना दी पूर्ती दा हत्यार बना के दुनिया नू एक मुश्कल चपा रहे है दूसरे ना दा मन जितन दी लोड है हत्यार ना तुसी बंदे नू जितन नहीं सक देगा क्योंके साड़े देश देविच तुई द वड़ी सबता दी देड़ने के ऐसी कनवर्ट नहीं हुए इदेश रिशिया दा योगदान भी है साड़े गुरू साहबान दा योगदान भी है बहुत बहुत अबहुत आभार प्रोफेसर डॉक्टर जिक भीर सिंग जी का आपने हमारी सोच को एक दिशा और एक विस्तार दिया है सही देशा और उस देशा में हम आगे बढ़ेंगे तो बहुत कुछ ऐसा है भारत की इस भूमी पर जो हम सब के लिए और पूरी दुनिया के लिए गर्व की बात है मैं अगले वक्ताओं को विद्वजनों को आपके सामने आम अंत्रित करूँ उससे पहले मैं मानन हैं तो इन सब को यहां पर आप सब की तरव से सूचना जनसंपर्ग और भाशावे भाग हर्याना की तरव से उनके आगमन के लिए उनका अभिनंदन डॉक्टर सुर्जीत पातर जी को मैं सबसे पहले आमंत्रित करता हूँ जिन्हें भारत सरकार ने भी पदमिर्शी से सम् समान बहुत सारे समान उनको राश्टियत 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 स्तर के मिले हैं इस अवसर पर शौल भेंट करके और एक स्प्रतिचिन है मेमेंटू है उसके साथ उनका अभिनंदन है आदरी है डॉक्टर सुर्जीत पातर जी का निवे दन करूँगा डॉक्टर आतम जीद सिंग्जी से कि वो भी आएं सुविक्यात विश्विक्यात नाटिकर्मी लेकक शिक्षक और चिंतक एक बुद्धेजीवी की रूप में इन तमाम अपने ग्यान को उन्होंने दुनिया भर में बाता है और हम सब के लिए बड़े गरू की बात है कि हम सब आप से जु कि उन्होंने पंजाबी और सिक धर्म पर लिखी है और बहुत बड़ा योगदान है आपका अलगलग रूपों में आपका अबिनंदन प्रोफेसर डॉक्टर जगबीर सिंग्जी को आमंचित करता हूँ दिल्ले विश्विद्याले लेकिन इसके साथ साथ और तमाम शैश् पिंदर सिंग्जी को जो के सीनियर एसोसियेट एडिटर है दर ट्रिबून चंडीगड वे आज इस कारके में विशेश तोर पर उनका भी उनकी भी गरिमामा यूपस्तिती है उनका भी साथ पर हम अबिनंदन करना चाहते हैं पाने नियमक्य सची महोदे के करकमलों से और अब मैं निवेदन करूँगा इन सभी विबूतियों के सम्मान और अबनंदन के बाद समीर पाल जी से हमारे पाने नियमक्य सची महोदे को ऐसावसर पर एक प्रतिचन भेंट करके और शाल भेंट करके उनका भी अबनंदन करें उनकी प्रेड़ना और उनका कमिट्में इन सब चीजों को लेकर इस रूप में कि हम सब बहुत प्रेड़ित होते हैं इस बात से क्योंकि आप लेखने लेखन से साहीत से कला से और धर्म और दर्शन से गहरे से वाबस्ता हैं और आप हम सब के लिए प्रेड़ना हैं आपका अबनंदन मैं विने परताब सिंग जी ह कि यहां उपायुक्त हम सब के बीच है कर्णाल के उन्हें आप सब के कर्तल धुनी के साथ उनका भी अबने दन करें इन सब के उपस्तिति इन सब का योगदान बहुत मायने रखता और एक बहुत महत पूर शिंखला की शुरुवात इस रूप में हुई है जो 550 में प्रकाश वर्ष जो हम मना रहे हैं इस क्रब में पूरे अहरियाना के अलगलग शेत्रों में ये प्रकाश आपके और चिंतन के माध्यम से जाएगा आईए हम बिना समय जाय किये हुए मैं निमयदन करूँगा हम सब के बीच यहां उपस्तित ऐसी विलक्षण विभूती ऐसी विलक्षण जो प्रतिभा है जिनकी जिनें राष्टियस्तर का सहित अकादमी पुरसकार भी मिला संगीत नाटक अकादमी पुरसकार मिला और रा देशों भर में ये नाटक बहुत चर्ची हुए इनके और भी नाटक बहुत सारे चर्ची थे यूग के कनादा केनिया अमेरिका अनिक देशों में नाटकों का मंचन हो चुका है आप पंजाब शिक्षा विभाग और शिर्गुनानक देव इन्वस्टी से लंबे अरसे से जुड़े रहे हैं एक बार आप सबके करतल भन के साथ ड़क्टर आतम जीत सिंग जी बहुत सतकार योग टेस्टी जी विद्वान दोस्तों और प्यारी साथ संगत वायग जी का खालसा वायग जी की पते हर्याना जे पबलक रिलेशन विपाग और हर्याना सरकार नो मुब अरकबार और उन्हें तरवाद कि उन्हें ने खुबसूरत फंक्शन ने खुबसूरती रिदाल एते अजोज़त कीता है तो आटे सामने इतिहासकार दिलगीर जी फिलोसफर रुपिंदर जी चिंतक और स्कॉलर जगबीर जी और साड़े समेदे महा कभी जो बैठे हुए आप तर जी उन्हें ने और एनने अपड़े अपड़े जावीए तो इन्हें खुबसूरत गलां कर देती हैं जो उन्हें करनी हैं मैं नहीं समझाना था कि मैं एरे विच्छ की अडिशन कर सकता हूं मैं ठहरे हैं एक नाटक कार सिदीयें सिदीयें गलां करना बाला साधे तरीके नार गल्लानों समझने वाड़ा उन्हीं गल्लानों में अपने एक अलग अंदास करना चाहना हूं दो गल्ला डक्टर जगबीर सिंग ने बहुत खुबसूर तरीके ना की थे किस तरह गुर्णानक देव अपने आपनों सारी दुरिया ना जोड़ देने और नाल बार बार इस शब्द आया तिन्ही स्पीकर दे लेक्चर दे विच समवाद मैं को कि नाटक का रहा हूं इसलिए मैंनू इस समवाद शब्द ज्यादा अट्रेक्ट करता है वारतालाप डायलॉग समवाद समवाद है परबरी ते खड़के किती जानवारी काल इस नुक्ता मैंनू बाब में दे बहुत लगे लाए जानता है बहता हूं ने गल्द सा किसे भी वड़ी तार्मक हस्ती बारे जरुआ सोच दा हूं जे मैं सोच दा हूं जे मैं सुच दा हूं जे मैं सुपना आवे के मेरे सुपने जे फलाँ बहुत बड़ा तार्मक जो प उदे उदे शक्सियत तो मैं थोड़ा जा पैपी थो जाना पर जदो में मनुख ख्याल आउंदा है कि मेरे सुपने जा मेरे सामड़े बाबा नानक आया दोस्तों मनुख डर नहीं लगता मेरा ख्याल है आपा एक अल्ला सुनने के दो चार यह गी है और दो बाद कर लणा एक आदा तो डर क्यों नहीं लगता क्योंकि बाबा नानक बनुआ अपने बरबर रख रहे है हलाके में है नहीं समवाद दिये हुँ खुबसूरती हुँ दिये है कि तुस्य बरबरी दे आकर गल कर दे हुँ और यह बत सोचो के समवाद वीचो कौन जिते है बाबा नानक जिते है के इस ते सम ने खड़ा जिड़ा व्यकतिया ओ जिते है समवाद वीचो अमानदारी सच मनुक्ता इसारी जिते ने और ओ बिर नानक दे नाल ने आखरी शब्द में कमागा बाब बिनानक ने समवाद दी गल कर दे एक गल हो रहा किसी कि जिनने भी दुनिया विछ गला अंदिया ने न वो ते विचार करना चाहिए विद्या विचारी ता परुपकारी उमीद है मेरे वंक तुसी भी विचार करोगे बहुत शुक्री है अब मैं आमधित करना चाहूंगा डॉक्टर सुजीत पातर जी को परमसकार योग टेसी साहब डॉक्टर हरजिंदर सिंग दलगीर जी डॉक्टर आतम जीत सिंग डॉक्टर जिल्वीर सिंग जारुपिंदर सिंग समीर पाल स्राओ जी बिने परताब सिंग जी और मेरे सन्मुक सजे सब नानक नाम लिवा साथ संगत वाहिगुर जी का खालसा सिवाहिगुर जी की पते गुरु नानक साहिब उन्हानों जदो जदों भी असी याद कर दे हैं मैं संगता कि ओ एक शब्द सबीर जदों एक बाल भी केंदे है कि हिंद को एक मर्दे कामल ने जो सराओ साब ने बहुत खुप्सूद शेयर कोट की था कि हिंद को एक मर्दे कामल ने जगाया खाब से जहां पाई गुरुदास जदों केंदे है कि सत्गुर्णानक परगटिया मिटी तुंद जग चानन हुआ वो थी वेक सूरज दा बिम्ब है और जदो गुरु अंगर देव गुरु दी मेमा कर दे गुरु दी परवाशा कर दे केंदेया के जे सौ चंदा उगवे सूरज चड़े हजार ये ते चानन हों देया गुरु बिन कोर अंदार तो ओदो भी गुरु नानक एक मरकज एक साथे स्पिर्चिल संसार दे के इंदर एक सूरज बांग असी नों देख देया प्रहसर मौन सिंग होना ने आज तों पजास साल पहला जिदों पंसो साला प्रकाशपर बनारे सी ओदों उना कोड़ों पंजाबी उनुस्टी प्रट्याला ने एक महा काव लखवाया नानकाइन लेकन नानकाइन तों बहुत साल पहला उनिस सु संताली बेच जिदों पार्टिशन होई ते अमरता पीतम ने वारस्चान नो याद कीता लेकन पैसे मोहन सिंग ने गुरू नानक नो याद कीता ओ लिख दे आ बाबा तेरा वतन है वीरान हो गया रब दे करांदा राखा मुड शैतान हो गया कुछ ऐसा कुफर तो लेया इमान बालिया के कुफर तों भी होड़ा इमान हो गया कि एक गुरू नानक और उस वक्त चे याद उस दुख दी कड़ी चे गुरू नानक ही याद हो देने बेश्चकोन दा फलस्फा माक्स बादी सी हो प्रक्तिवादी सी लेकर नो गुरु नानक नो याद कर दिया और गुरु नानक के कह हो जी साड़ेली नो हार है और पंजाबी लोकतारा गुरु नानक को दो शब्दाना याद कर दिया पंजाबी वेक्त है के नानक शा फकीर हिंदू का गुरु मुसल्मान का पीर क्यों दी शक्सियत नूँ उना दी जिमें प्रॉफिट आफ हार्मनी उना नूँ क्या और एक होर तो लोग कीता लिया किया वहाँ कि बाबे नानक ने पौड़ियां स्वर्ग नू लाई या तो आत्म जी तो ने गाल कीती से कि एक कराम आता बाबा नानक स्वर्गनू पौड़ियां बना रहे हैं तो मैं समयन दा कि जदो लोग ता राविच किसे दा बिंब ओन दा किसे भी साड़े नायक दा तो लोग ता रावाले उस नायक दा चितरन अपने तरीके नाल कर दिया इस तरहीं जो कराम आता हैं भी किसे नाल जुर्दियां ओ जो उना दे लखारी ने उनना एक अंदाज है एक मित भी एक लेंग्विजा लेजेंड एक लेंग्विजा तो उस लेंग्विच जो बियान कर दिया जदो सिध्रना ओन दे गोश्टी ही हूंदी network त्यसे दोना नों बहुत करामातता दिखोंधे है जिस तरह आत्मजीत्तुमं में क्या क्रामा दिखालगी ती ती करामात दिखोंतों बात भी कें दिया कि होन तुसी भी कूष करामाद दखाओ पाई गुर्दा है कि सिद बोलन सोन नान का तोही जगलू क्या करामात दखाई कोज विखाले असानों तोही क्यों टिल अवे ही लाई पिसानों भी कोई दखा तो इनना लोग करामात तेनों से करामाता दखाई है ते गुर्णान के लिए कि बाबा बोले नाथ जी असान ते विखन जोगी वस्तना काई गुर्ण संगत बाणी बिना दूजी ओट नहीं है राई कि मेरे कोई करामात एक नाम दी एक बाणी दी करामाता होर मैं किसे करामात ते मिराज कीन नहीं तो इत्व मैं अपने गार शुरू करता है कि गुर्णानक साथने जो करामाता कीते हैं ओना दी बानी विच ओना दे शब्दा बन सी मैं एक मिसाल देना चौना के गुर्णानक तो पहला पहला में इसे चंदकार्यानों देखे सी हवा वर्वियानों देखे सी और हवादी सांसा सोंदे सी पर किसे ने इस युनिवर्स नो गुरु लानक ने अपनियां चार सत्रा नाल इस युनिवर्स नो एक ब्रहमंडी आरती वच बिलता इस तो बला सवन कदी ब्रहमंड आरती वांग नहीं दिस्या सी कि गगन मैं थाल रवी चंद दीपक बने तारिका मंडल चंक मोती तूपमा ले आनलो पवन चवरो करे सगल बन राये फूलंत जोती कि आरती दा एक इन्मेज कि सारे ब्रहमंड तक आरती वफ्राद था साठी आरती स्थानक सी लेकर गुरू नानक ने एक बहुत बढ़ी आरती एक गुरू नानक दी शब्त नाल कीती होई करामाट सी तो एक करामात गुरु नानक दी जिसनों के तो कि साड़े को नाम शब्द बिना होड़ कोई करामात ने और तीसरी कार मैं सुना है कि गुरु जिस तरह दुर्खेम एक जगा केंदा कि जदों जेडी तुसीं कौम कोलों पाई चारे कोलों वोदे अनुष्ठान खोलवो वोदे रिच्वल खोलवो तो एक सदमा महसूस कर दिया वोदे खाली पान महसूस कर दिया मैं सब्सक्राइब कि गुरू नानक साब ने कोई रिच्वल खोई नहीं उन्हा रिच्वल नो ट्रांसफॉर्म किता कि उन्हां तो ही वस नोट अट ब्रेकर ही वस एक क्रियेक्टर एंड ट्रांसफॉर्मर मिसाल तो औरते मैं कर दा है कि जलों किया कि तुस्से होवै कि जन्हें ने चौना में ते जर्नर्रण कि बहुत क्का होई है कि उन्हु आगण साड़ना सके उन्हुन कोई तोड़ना सके ते फिर पंत्रिप्र होई है कि ऐसा जन्हें होसँग ता वो ते दिया दिक पा कोवे संतोख दा सूत होवे जत दियां गंडा होन सत दा वाट होवे क्यों रैच्यूआल ब्रीक निए कार रहे रैच्यूआल लूग ट्रांसफार्म कर रहा कि दयां कपा संतोख सूत जत गंडी अध 轿 ने अच्यूआ जीनें का शुक्त इसमें करना कि ही वज़े creator एं ही वज़े करामाती और जोदों में विलकिन दे के भी ए सुनया के तर्ती बलत दे सिंगाते खड़िया ऊदों में विलकिन दे हाँ बलत दे सिंगाते ही खड़िया तौल तरम दया का पूत संतोग था आप रख्यान जिन सूध के तरम दे तौल खड़िया जिना कि दैया दा पुत्तर है कि दैया ते तर्थी खड़िया और अखीर ते मैं संबाद दी गालनुई थोड़ा अग्ये तोड़ा कि संबाद इतों तक कि उना ने उस करता पुर्खनाडवी संबाद कीता जिस करता प्रगुम्सी के जो तो पावयसाई पलीकार जो नो बावरदे वेले बहुत अत्याचार हों देया तो फिर एक तरह कादर नों भी कादर नार भी एक डायलग कर देया रब नार भी एक डायलग कर देया ओ तो केंदे है कि खुरासान खसमाना किया हिंदोस्तान ड्राया अपे दोस न देई करता जम कर मुगल चड़ाया इत्ती मार पई कुरलाने तैंकी दर्द न आया तो किसे कभी ने किया कि ओ जो नानक जी ने तेन्यों स्वाल सी एक दिन पाया राबनु मखातब तैं इत्ती मार पई कुरलाने तैंकी दर्द न आया तैं जी फिर कुई उत्तर दिता तैं जी कुछ फरमाया जाओ हाले प्रशन है खुबया नब सीने बिचकार कि जाओ प्रशन अजेबी अस्मान दे सीने चे खुबया हुआ नानक दा प्रशन तो एस तो अगे एक डायलोग चल दा कि जदो कि की फिर के की अकाल पुर्ख ने की जवाब देता हूँ जो गुराने पुच्छा के तो नो दर्द नहीं आया कि इन्ही दुनिया खलकत इन्ही लोग इन्ही इन्ही इन्सान लख्पत होगे तो नो दर्द नहीं आया तो एकाल पुर्ख ने की क्या होगा अकाल पुर्ख ने शायदे क्या होगा कि तु ही मेरे दर्द दयादी जोथ है नानक नूए शब्द कहे परमात्मा कि जड़ा में दर्द आया सी हो तु ही है तुही मेरे दर्द दयादी जोत है नानक नुए शब्द कहे परमात्मा उठ तर्ती दा दुख बंडाओ पूर्णा बाज स्पुत्रा आउत रहे परमात्मा यह हो जे गुर्वानी सत्र है के पगत ही परमात्मानु सौत कर देया आउत नुए सौत करना के ओही ओदे सचे पुत्र बन देया तो गुर्णानक के देव ओड की जहां एक स्पिर्चल गल्ला कर दे होए भी एक मानव तानू जा मानव नू के सब तो बड़ा कंसार नोना दा एही आकिज़ों किने के जिते नीच समाल लियन तित्थे नदर तेरी बक्षिष के ओस तरती ते तेरी बक्षिष होगी परमात्मा जिते नीचा नू उठाया जानदा जिते मानया नू नुमानया नू मान दिता जानदा नितानया नू तान दिता जानदा और डिगियां टठ्थ्यानों उठाया जान रहा इक गजल दे कुछ शेर मैं जरे इसलिए याद आ रहे एने साज साज नवाज तू एने साज साज नवाज तू ते फिजान तुन दी उडीक है इने साज साज नवाज तू ते फिजान तुन दी उडीक है तेरे पुट्टे आँं ते सुराच ए के हे फासले के ही लीक है इने साज साज नवाज तू ओर एक्षी रवाज ए तू रही है रबाब सुन जो सुखन सुनाए किताब सुन ये जो कह रही है रबाब सुन जो सुखन सुनाए किताब सुन तू सुन ते फिर मेरे कुफर नू जो सजा सुना में सो ठीक है इने साज साज नवाज तू एक्षी सुना हो रही है मैं हाप मुजरिं ते आप ही हाँ किताब काजी जलाद भी मैं हाप मुजरिं ते आप ही हाँ किताब काजी जलाद भी जित्थे चारे पासे ने आई ने मेरी रोज उत्थे तरीक है इने साज साज नवाज तुम बहुत बहुत शुक्रिया है डक्टर सुर्जीत पातिर जी का और दिवे सुचनों अब बेना किसी विलम के मैंने विदन करूँगा प्राटना करूँगा आदनिया टियस ठेसी साब हमारे मक्के सची भरियाना जिनकी वेस्तिताई और जिम्मेदारियां महत सारी हैं लेकिन इस बीच वो समय निकाल कर हम सब के बीच में आए वे अपने संबोधन के लिए बढ़ा रहे हैं अज करनाल विच गुरुनानक देवजी दे पंसौप पजास साला प्रोग्राम देश सिलसले विच पहला फंक्शन इत्थे और्गनाइज किता जा रहा है और जिस प्रकार पिछले दो टाई केंटियां तो अलग-अलग फील्ड्स तो जिड़े साथे डिस्टिंग्विश्ट इत्थे लोग आई ने एदेच कोई दो राय नहीं हो सक्दी कि एतो उत्तम एतो बदिया शुरुवात एस प्रोग्राम दी साड़े प्रदेश विच किती जा सक्दी थी मंचते उपस्थित डॉक्टर हरजिंदर सिंग दिलगीर जी श्री रुपिंदर सिंग जी जड़े की ट्रिब्यून ग्रूप दे सीनियर एक जर्नलिस्ट ने डॉक्टर सुर्जीत पातर जी जड़े की बड़े विख्यात कवी ने आतम जी जी जड़े की नाटक कार ने प्रोफेसर डॉक्टर जगवीर सिंग जी जड़े की एक अकम्पलिष्ट एकडेमिक ने ते मंच ते उपस्तित डिरेक्टर जनरल पब्लिक लेशन्स मिस्टर समीर पाल स्रोजी ते विने प्रताप सिंग जी डेप्टी कमिश्टर करनाल ते एस आडिटोरियम विच हाजिर अलग अलग जगात और प्रदेश तो आए हुए सबी समानित साथ संगत जी जिद्दा की सारे ने इस गल्दा इकबाल किता की गुरुनानक देव जी एक ऐसी शक्सियत से गे जेना दे जीवन दर्शन नू या उना दे संदेश नू शब्दा विच उन्हों एक्स्प्रेस करना कोशिश तकीती जा सकती है लेकिन किस हद तक अस्योदेश सफल हुआंगे एक एना बड़ा मुश्किल है जिनने भी हुँन मेरे तो पहले डिस्टिंग्विश स्पीकर जाय सेगे मेरे विचार विच क्यूंकि ओ मुक्तलिफ बैक्ग्राउंड दे सेगे जदा मैं किया कि एक इंटरनाशनल लेवल दे कभी ने एक प्लेराइट ने एक हिस्टॉरियन ने एक एकडिमिशन ने ते मेरी समझ विच उना ने गुरुनानक साव दे जीवन और फिलोसफी दा अपनी तरफ तो एक प्रकार दा निचोड थोड़े सामने प्रस्तुत किता एक कोई एस विशेते आखरी शब्द नहीं मनने जा सकता एस रफ जड़ा एक साल दी जड़ी सेलिब्रेशन है ओदे लिए कुछ विचार कुछ फूड फॉर थॉर्ट जिनूंक इंदे ने अंग्रेशीच उना ने थोड़े समुख पेश किता और जिदा आज ता ही थे बुद्धी जीवियां दे एक समागम हो रिया है अलग-लग fields of life तो हूँ इस साल दे दुरान साड़ी कोशिश रहेगी कि यह जड़ा संदेश है यह जड़ा way of thinking है यह असी प्रदेश दे कौने कौने और खास्त औरते जड़े साड़े educational institutions हैं जड़े की चाहे वो school दे बच्चे होन चाहे college दे students होन और चाहे university दे जड़े students है उना विच वद तो वद संख्या विच असी गुरुनानक जी दा जीवन दर्शन उना दा संदेश उना को असी लेके जाए और एस सिल्सले विच जड़ा साथा public relations department हैगा वो अलग लग उप्राले करेगा कि चाहे वो through the written word या जड़ा audio visual medium हैगा अजकल थ्रू television या थ्रू social media या जड़ा printed word हैगा है वो दे थ्रू असी कोशिश करांगे कि विशेश तोरते जड़ी साड़ी young generation है उना नू बड़े सरल तरिके नाल कि गुरु जी दा संदेश की सिगा वो असी उना तक पहुचाईए जिद्दा की दस्या गया गुरु जी दा जड़ा संदेश सिगा that was the message of universal brotherhood, peace, harmony और सब तो बड़ के जड़ा की उना दा संदेश सिगा service to all humanity और जिद्दा दस्या गया की उना दे आगमन तो पहले चाहे वो religion सिगी या philosophy सिगी वो बड़ी एक good चीज मनी जन्दी सिगी जिनों की पड़े लिखे लोग ही या जड़े बहुत पहुंचे वे लोग हैंगे वो ही उन्हों समझ सकते अग्गे उदा प्रचार कर सकते ने जो अगर क्या जाए जिरी खास गल सिगी गुरु जी दे संदेश बारे the uniqueness of Guru Nanak's message was its simplicity and the ability for people to understand it जो अतम जी जी ने भी किया कि एक प्रेक्टीशनर दे तौरते एक प्रेक्टिकल परसन दे तौरते लोका दे भिच जाके उना नाल गल बात करके उना दे experiences तो उना दे अनुबवां तो सिख दे हुए गुरु जी ने अपनी philosophy अपना संदेश उना ने formulate किता ते उन वग्गे जन जन तक उना ने पहुंचाया At the cost of repetition मैं भी एक वारी जिड़ा एक क्या गई गल जो कही गई जिड़ा कि गुरु जी ता एक बड़ा एहम संदेश हैगा कि गुरु जी ने एप सार्या नों suggest किता recommend किता कि नाम जपो किर्थ करो और वंट शको एदी परिवाशा करते हुए मेरा अपना जो विचार हैगा कि गुरु जी ने इस गलते बहुत जोर दिता कि truthful living अपने समाज दे प्रती अपने आपनों सच्चा साबित करना लेकिन ओ तो भी वाद के towards yourself कि अपने प्रती भी individual should be truthful और यह तदी संभव हैगा when there is purity of mind अपना दुनिया दे तरफ रवया अपना दृष्टी कोन जाते ही ओ सही नहीं हैगा ताते ही किसे लिए truthful living भी संभव नहीं हैगी और एदे नाल ही जडियां कलना जुडियां होई हैगी चाहे वो सत दी होई that is truth संतोक that is contentment दया that is mercy सेवा that is service लेकिन सब तो वद के जो गुरुजी ने क्या निम्रता that is humility एप उना दे जीवन तो सनु संदेश मिल देने तो मैं आशा करदा है कि हर्याना दा हर वर्ग दा समाज ते हर प्रकार दा इदारा ये जडियां पूरे साल दियां celebrations या एक कारे करम जो हो रहा हैगा इदे विच सारे मिलके इदे इदे इच हिस्सा लेंगे और जो गुरुजी दा एहम संदेश हैगा यानि की सर्बत दा पला उदी पूर्ती लिए असी सारे मिलके काम कर सकांगे और जिद्धा की क्या गया ये असी इस गलनों अपनी जीवन विच उतार सकांगे जिद्धा क्या गया की सत्गुरु नानक प्रगटिया मिटी तुद तुंद जग चानन होया सो मैं उमीद करता है कि एड दी एंड ओफ दी येर लॉंग सेलिब्रेशन्स एदा असी अगर पंज प्रतिश्चत या दस प्रतिश्चत भी अचीव कर लोंगे ते एक बहुत बहुत बड़ी उपलब्दी होएगी तुसी सारे या जित्ते हाजिर होए और विशेश्चत औरते जिड़ा साड़ा पैनल है मैंनो एदेच केंदे होएग कोई हिचक नहीं हैगी कि एनना डाइवर्स और एनना अकम्पलिष्ट जिड़े साड़े वक्ता आएने एतो वदिया शुरुआत एतो वदिया एस उकेजन लई और कोई नहीं हो सकते थे तो आप सब्दा बहुत बहुत तन्यवाद जैह है बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत तन्यवाद आलणी अडियस से ठेशी साब हमारे मुक्य सची और मैं निवेदन करूँगा श्रीविने पटाप सिंग जी हमारे उपायुत करनाल वाएं और विद्धिवत आप सब का आभार विक्त करें श्रीविने पटाप सिंग जी आज के इस कारेक्रम के मुक्य अतिति श्री डीयस धेसी मुक्य सची भरियाना सरकार मंच पर उपस्थित विशिष्ट अतिति एवं बक्तागन डॉक्टर हरजिंदर सिंग दिलगीर जी श्री रुपिंदर सिंग जी डॉक्टर सुर्जीत पातर जी श्री आत्म जीत सिंग जी डॉक्टर जगबीर सिंग जी महानिदेशक IPR विभाग श्री समीर पाल सरोजी यहां सबागार में उपस्थित अन्य अतितिगण और विशेश तोर से यहां पर उपस्थित विधायक असंध श्री बक्षीश सिंग विर्क जी पत्रकार साथी, सूचना, जनसंपर्ख एवं भाशा विभाग के सभी अधिकारी गण श्री गुरुनानक देव जी के पांसो पचासवे प्रकाश पर्व के अफसर पर आयोजेते सेमिनार में शामिल होने पर आप सभी को हर्यान सरकार की तरफ से धन्यवाद करता हूँ साथ साथ मैं सूचना एवं जनसंपर्ख विभाग का भी धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस पावन कारेकरम के लिए करनाल को चुना जहां बाबा नानक के पावन चरण 1515 में पड़े थे धन्यवाद करता हुप यह उन्हों करता हुप करता हुप करता हुप करता हुप